Hello friends, welcome to study hack channel. तो जैसा कि आपको पता है कि अभी हम लोगों ने vocab की एक सीरीज स्टार्ट की है, तो उसका आज डे टू है और हम vocab Ekdum basic se सीख रहे हैं, एकदम बेसिक लेवल से, जिनको कुछ भी नहीं आता वो भी सीख सकते हैं, क्योंकि हम इसमें टेक्निक यूज कर रहे हैं Mnemonics और पिक्चर का, जो कि यूट्यूब पे पहली बार है। तो चलिए बिना देरी के अपने क्लास को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कौन सा vocab है आज। तो आज का पहला vocab है एब्लूशन। एब्लूशन का मतलब है स्नान। इसका Synonyms की बात करें तो वॉशिंग होगा, क्लींजिंग, प्यूरिफिकेशन, डिकंटामिनेशन। Antonyms की बात करें तो होगा कंटामिनेशन, पॉल्यूशन, डिफाइलमेंट। देख सकते हैं ऐसे पिक्चर में कि ये बंदा स्नान कर रहा है, टब में, बाथिंग टब में घुसा हुआ है और स्नान कर रहा है। तो अगर हम बात करें कि इसके Mnemonics क्या बना सकते हैं इसको आसानी से याद करने के लिए, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि ये सन है और बहुत सारी सन गर्मी है, अभी गर्मी का मौसम है तो बहुत पसीना आ रहा है। तो यहाँ से लिखता है अब लू, लू है ना, एल यू, तो अब बहुत लू हो है, अब लू से मैं पसीने से नहा चुका हूँ, ऐसे कर सकते हैं। या बहुत लू हो रही है तो मेरा मन क्या करेगा कि बहुत गर्मी लग रही है, लू है, तो मैं क्या करूँ, दोबारा से स्नान कर लूँ। तो ऐसे याद कर सकते हैं, अब लू है तो अब लू है तो क्या करेंगे, स्नान करेंगे, या फिर पसीने से हम स्नान कर लेते हैं। तो चलिए नेक्स्ट वर्ड की तरफ चलते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है एबनेगेशन। एबनेगेशन का मतलब होता है अस्वीकार, डिनायल। Synonyms है रिनाउंसिएशन, एब्डिकेट, रिफ्यूजल। अगर इसके Antonyms की बात करें तो वो है एक्सेप्टेंस। तो इसका शॉर्ट ट्रिक हम ये बना सकते हैं याद करने के लिए कि अब और निगेटिव बात नहीं। अगर कोई बंदा है निगेटिव बात कर रहा है तो हम उसको कहते हैं कि नहीं नहीं बहुत निगेटिव बात कर लिया, अब कोई भी निगेटिव बात आपका बर्दाश्त नहीं होगा, अब स्वीकार नहीं किया जा सकता है। अब जैसे देख सकते हैं दो कपल है, वो दोनों लड़ रहे हैं, यहाँ पे बच्चा परेशान हो रहा है, तो बच्चा कह रहा है कि नहीं नहीं बहुत हो गया, अब निगेटिव बातचीत और नहीं मैं स्वीकार कर सकती। तो ऐसे करके याद कर सकते हो कि अब नेग से निगेटिव का हम लोग शॉर्ट फॉर्म नेग लिखते हैं, तो अब निगेटिव बातें मैं स्वीकार नहीं करूंगा, तो एबनेगेशन। तो ऐसे आप कर सकते हैं इसको याद। चलिए नेक्स्ट वर्ड की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है हमारा एबनॉर्मल। एबनॉर्मल का मतलब होता है असामान्य, जो कि नेचुरल ना हो, अननेचुरल। Synonyms होता है अनयूजुअल, एनोमेलस। Antonyms की बात करें तो नॉर्मल, कॉमन। अगर आप ये फिगर देख सकते हैं तो इस सांप के देख रहे हैं दो, इसके दो फेस है, तो ये एबनॉर्मल है, कोई असामान्य है, सामान्य रूप से नहीं। अगर ये लोग सीधे खड़े हैं तो ये बंदा उल्टा खड़ा है, तो ये भी एबनॉर्मल है। यहाँ भी देख सकते हैं सेम ही चीज़ है कि एबनॉर्मल कौन सा होता है, असामान्य, जो कि ट्रेंड से अलग हो, अलग ही दिखता हो सबसे। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा वर्ड है एबोलिशन। एबोलिशन का मतलब होता है उन्मूलन, उन्मूलन, और इसका मतलब कैंसिलेशन। Synonyms की बात करें तो स्क्रैपिंग, एलिमिनेशन, रिपील। Antonyms की बात करें तो रिटेंशन, क्रिएशन। एबोलिशन होता है उन्मूलन, किसी चीज़ को स्टॉप करना कि अब नहीं करना, जैसे कि स्लेवरी होती थी पहले तो अब उसको एबोलिशन हो गया। तो ये दिसंबर टू है, ऐसे आप जीके का भी इसे याद कर सकते हैं कि दो दिसंबर को मनाया जाता है इंटरनेशनल डे फॉर एबोलिशन।
और एबोलिशन को याद करने के लिए हम एक ट्रिक बना सकते हैं। लिट होता है, लिट से हम ले सकते हैं लीटर। लीटर मतलब होता है गार्बेज, ये देख सकते हैं लीटर, लीटर मतलब होता है गार्बेज। जो लीटर होता है उसका मतलब होता है गार्बेज। तो अब लीटर नहीं, मतलब कि कोई बंदा है यहाँ पे कचरा फैला रहा था, लीटर कचरा, तो हम क्या कर रहे हैं, अब और लीटर नहीं, यहाँ पे अब और लीटर नहीं, कि मतलब यहाँ पे अब कोई भी गंदगी मत फैलाओ, हम तुमको एलिमिनेशन कर रहे हैं, यहाँ से रिपेल कर रहे हैं कि अब इसको बंद करो, अब कोई भी गंदगी नहीं फैलाना। घर के बाहर बहुत लोग होते हैं ना, कूड़ा कट कट फेंक देते हैं, तो उसको कहते हैं कि नहीं नहीं बहुत हो गया, अब ऐसा नहीं करना, कूड़ेदान में ही फेंकना। तो लिख सकते हैं लीट से लीटर ले लो, अब और लीटर नहीं, उन्मूलन। चलिए नेक्स्ट वर्ड की तरफ चलते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है अबॉर्ट। अबॉर्ट मतलब होता है पुट समथिंग एट एंड, यानी कि बंद कर देना। Synonyms है टर्मिनेट, डिसकंटिन्यू, Antonyms होंगे इसके कंटिन्यू, कंप्लीट। तो ये तो इजी वर्ड है, आपको याद हो जाएंगे, तो इसके लिए कोई Mnemonics की जरूरत नहीं है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है हमारा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का सेक्शन। तो आज हम वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के सेक्शन में बात करेंगे एब्रेशन का। एब्रेशन का मतलब होता है असामान्य, deviation from the right course, मतलब कि सही पथ से विमुख हो जाना। कि जैसे मान लीजिए यहाँ पे इंसानों के लिए ये डिपार्चर का बना है, अगर कोई जानवर आ गया वहाँ प्लेन पे चढ़ने तो वो सामान्य से अलग होगा। अगर देख सकते हैं, अगर एक बीमारी में क्रोमेटिक एबरेशन भी होता है कि कलर जो होता है वो इधर उधर हो जाता है, वाइट वाइट कलर जा रहा है, कहीं ब्लू हो जाएगा, कहीं पे रेड हो जाएगा, तो अपने फोकल लेंथ से भटक जाता है, यानी कि असामान्य हो जाता है, सामान्य रूप से अलग हो जाता है। इसके Synonyms की बात करें तो एबनॉर्मली, डेविएशन ये है। चलिए नेक्स्ट की बात करें तो नेक्स्ट हमारा है एबॉलिश। एबॉलिश होता है समाप्त करना, किसी भी चीज़ को, सिस्टम को एंड पे लाना। Formally put an end to a system, practice और इंस्टीट्यूशन। तो आप ऐसे कर सकते हैं, एबॉलिश, यहाँ से इस ले सकते हैं, यहाँ से अब ये लड़का है, ये इशारों में इस, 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 इस लड़की को कह रहा था, तो वो बोली नो नो, अब और लिस लिस नहीं करना, अब किए तो समाप्त, तुम्हारा मेरा रिश्ता खत्म, तो इस, इस अब नहीं करना, अब नो इस, इस, अब ओ है तो और, अब और इस, इस नहीं, एल को साइलेंट कर लिए तो एबॉलिश समाप्त कर देना कि नहीं नहीं ऐसा नहीं करना है। नेक्स्ट की बात करें तो नेक्स्ट है एब ओरिजिन्स। एब ओरिजिन्स मतलब होता है मूल निवासी, the original inhabitant of a country. तो किसी भी कंट्री के या प्लेस के जो ओरिजिनल निवासी होते हैं, जैसे कि ये देख पा रहे हैं कि यहाँ के ओरिजिनल निवासी आदिवासी लोग हैं, तो जहाँ के जो होते हैं वहाँ के निवासी होते हैं उन्हीं को एबोरिजिन्स किया जाता है, मूल निवासी।
नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारा है ए ब्रिज। अ ब्रिज का मतलब होता है संक्षिप्त करना। To shorten a piece of writing without losing the sense, बिना लूज किए हुए उसको शॉर्ट कर देना। कि मान लीजिए कि शॉर्टन ये एक पहाड़ था और ये एक, एक पहाड़ था दूसरे, तो दोनों में अगर दूरी से आएंगे तो बहुत दूर लगेगा इसको वापस आने के लिए। तो हमने क्या किया, यहाँ पे एक प्लैंक डाल दिया ताकि हमारा डिस्टेंस शॉर्ट हो जाए। तो यही हो गया ए ब्रिज। एक ब्रिज बनाने के लिए पुल बना देते हैं ताकि दो लंबी दूरी एकदम शॉर्ट हो जाए। तो चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है अबसर्ड। अबसर्ड मतलब होता है बेतुका, वाइल्डली अनरीजनेबल, इलॉजिकल और रेडिकुलस, मतलब ऐसा बात जो बेतुका हो। और कोई कह रहा है कि बंदा हाथी को उठा के जा रहा था, हाथी को सवारी अपनी करवा रहा था, हाथी की सवारी नहीं कर रहा था, वो हाथी को खुद की सवारी कर रहा था, तो ये एक बेतुका बात होगा जिसका कोई सिर पैर नहीं है, कोई अर्थ नहीं है। तो चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट इडियम एंड फ्रेजेज की बात करते हैं। तो आज का इडियम है अ बर्ड्स आई व्यू, ऊंचाई से विस्तृत दृश्य, a general view from above. तो बर्ड को देखोगे कि बहुत हाइट पे बैठ जाता है और वहां से सारी चीजें एक बार में देख लेता है। तो इसलिए कहते हैं कि बर्ड आई व्यू से आप अगर exam से पहले जाओ तो पूरे नोट्स को एक बर्ड आई व्यू कर लो, मतलब कि सरसरी निगाहों से एक बार देख लीजिए। तो ये ऐसे एग्जाम्पल से बर्ड से कर सकते हैं कि बर्ड ऊंचाई पे बैठा और सारी चीज एक बार में देख रहा है, विस्तृत दृश्य देख रहा है। नेक्स्ट बात है ए ब्लेसिंग इन डिस्गाइज, दुख के भेष में सुख। अगर आपने फाइव स्टार का ऐड देखा होगा तो ये बूढ़ी औरत होती है, इसका स्टिक गिर जाता है तो ये लड़के से बोलती है कि मेरा स्टिक उठा दो, तो ये मना कर देता है, कहता है नहीं नहीं मैंने कर दूंगा, लेकिन करता नहीं है काम। तो बूढ़ी औरत होती है उसको खुद आना पड़ता है, तो वो बच जाती है कि उसके ऊपर ये फॉल ना करे। आप लोगों ने ऐड देखा ही होगा। तो यही है कि ब्लेसिंग इन डिस्गाइज, अगर वो मदद कर देता तो वो वहीं रहती, तो फिर उसका तो काम खत्म था। तो ये इससे आप याद कर सकते हैं इस ऐड से। नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है आ ब्लू आइड बॉय, आंखों का तारा, वन हु इज फेवरेट. इसकी आंखें देख रहे हैं नीली नीली है और बहुत ही प्यारा लग रहा है, तो ये आंखों का तारा ही होगा सबका, सबका प्यारा। नेक्स्ट की बात करते हैं अ बोल्ट फ्रॉम ब्लू, आकस्मिक घटना, something unexpected and unpleasant, a complete surprise, a sudden calamity and unexpected disaster. ऐसा डिजास्टर जो कि अनएक्सपेक्टेड हो, आकस्मिक घटना हो जिसके बारे में पता ना हो लेकिन अचानक हो जाए। कि मान लीजिए कि आपके यहाँ किसी की न्यूज आ रही है कि किसी के आपके रिलेटिव की डेथ हो गई या कुछ भी हो गई, तो वो एक बोल्ट फ्रॉम ब्लू ही है जिसकी आपको उम्मीद नहीं थी लेकिन ऐसा हो गया। तो चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है अ बोन ऑफ कंटेंशन, मतलब कि झगड़े की जड़, cause of dispute, cause for quarrel. अगर दो कुत्ते हैं उनके बीच में अगर एक हड्डी डाल दोगे तो उन दोनों में झगड़ा निश्चित है कि दोनों झगड़ेंगे कि नहीं मैं हड्डी लूंगा तो मैं हड्डी लूंगा। तो बोन ऑफ कंटेंशन ऐसे याद कर सकते हैं आप।
नेक्स्ट आ गए हम अपने नेक्स्ट सेशन पे, जहाँ पे हम पेंडोरा बॉक्स ओपन करते हैं और जिसमें हमें कुछ नए नए चीज़ें मिलती हैं। तो चलिए नेक्स्ट ओपन करते हैं। तो इसमें हम बात कर रहे हैं अभी सौ गोल्डन रूल, जिसकी मदद से हम एरर डिटेक्शन और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन को सही कर पाए। तो ये ग्रामर के एक रूल्स, गोल्डन रूल्स बता रहा हूँ हर क्लास में, ताकि vocab के साथ साथ हमारा ग्रामर भी सही हो जाए। तो अभी इसमें बात कर रहे हैं सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट की। तो उसका फर्स्ट मैंने फर्स्ट वीडियो में कर रखा था, अब सेकंड करता हूँ कि अगर कोई सिंगुलर नाउन हो, दो सिंगुलर नाउन हो और सेम पर्सन, किसी सेम पर्सन या सेम थिंग के बारे में कह रहे हो, तो उनके लिए जो वर्ब आता है वो भी सिमिलर होना चाहिए। जैसे कि example, the secretary and principal are coming, तो यहाँ पे आर गलत हो जाएगा क्योंकि सेक्रेटरी और प्रिंसिपल दोनों सेम व्यक्ति है, तो इनके लिए ई जाएगा। अगर डिफरेंट व्यक्ति होती है हम कैसे पहचानेंगे, तो इसके आगे द लगा होता। अगर हम यहाँ पे द लगा देते, the secretary and the principal, तब वो दो अलग अलग लोग होते, लेकिन यहाँ पे सेम पर्सन की बात करें, जो सेक्रेटरी है वही प्रिंसिपल है। तो चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आंसर सेक्शन है, जिसमें कि हम रिसेंट cgl या chsl जो भी एग्जाम्स हैं उनके क्वेश्चन vocab वाले डिस्कस करते हैं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, जिसका बताना आपको, इसके लिए दस सेकेंड मिलेंगे, आपको दस सेकेंड में आंसर देना पड़ेगा। चलिए आपका टाइम स्टार्ट होता है अब। A piece of living tissue or plant that is transplanted surgically, तो उसका ऑप्शन ए है ग्रेटिस, बी गॉर्मेट, सी ग्रेसियस और फोर्थ है ग्राफ्ट। तो आप लोगों ने अभी तक आंसर कर दिया होगा, तो इसका सही आंसर होगा ग्राफ्ट, ग्राफ्ट ही होगा। ग्रेटिस मतलब होता है समथिंग जो कि कुछ फ्री हो, फ्री का जो मिलता है ना ग्रेटिस उसी को बोलते हैं। अगर हम बात करें गवर्नमेंट का, तो ऐसा पर्सन जो बहुत खाता हो, जिसको खाने की पूरी वो हो, जानकारी हो, खाने का स्वाद कैसा हो, भोजन प्रेमी कह सकते हैं इसको, इसको कह सकते हैं भोजन प्रेमी, भोजन प्रेमी भी कह सकते हैं, या a person who enjoy food and knows lot about it. Gracious का मतलब होता है काइंडनेस, कोर्टसी, इसका लिख सकते हैं सिनोनिम्स काइंडनेस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है Antonyms पूछा है हमारा वर्ड ट्रिवियल के लिए, तो आपको दस सेकंड मिल रहा है, इसका आंसर करिए। ऑप्शन ए है अंडररेटेड, सेकंड है काइंड, थर्ड है प्रॉब्लमेटिक और फोर्थ है सीरियस। तो इसका Antonyms क्या है ट्रिवियल के? तो चलिए टाइम समाप्त हो गया, तो मैं आपका इसका आंसर बता दूं। इसका आंसर होगा सीरियस। ट्रिवियल मतलब होता है तुच्छ, कोई भी चीज जिस बहुत तुच्छ हो, जिसका इनसिग्निफिकेंट हो, इनसिग्निफिकेंट भी बोल सकते हैं, या इवैल्यूएटेड टू लो। ये जो है ना अंडररेटेड, अंडररेटेड का मतलब होता है जिसको कम आंका गया हो, इवैल्यूएटेड टू लो कह सकते हैं इसको, इवैल्यूएटेड टू लो, कम आंकना कोई भी चीज़ को। काइंड मतलब दयालु, पता ही होगा आपको। प्रॉब्लमेटिक जो कि प्रॉब्लम क्रिएट करे, फुल ऑफ प्रॉब्लम्स हो। तो नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है Synonyms बताना है आपको। वर्ड है कॉम्पिटेंट, दस सेकेंड मिलेंगे आपको। पहला ऑप्शन है complex, second poor, third capable, fourth beginner. चलिए आपका टाइम समाप्त हो गया है, तो हम आपको इसका आंसर बता सकते हैं। कॉम्पिटेंट का Synonyms हो जाएगा कैपेबल। तो कॉम्पिटेंट मतलब होता है योग्य। क्या होता है कॉम्पिटेंट का मतलब होता है योग्य। कैपेबल इसका Synonyms हो गया। कॉम्प्लेक्स जटिल होता है, समथिंग विच इज कॉम्प्लेक्स तो जटिल, पुअर गरीब, बिगिनर नोवाइस भी कह सकते हैं जो शुरुआती दौर में काम करे, नोवाइस भी है इसका Synonyms. तो चलिए नेक्स्ट की बात करें। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है इन वील एंड वो इडियम का मतलब बताना है आपको। आपको चार ऑप्शन मिले हैं और दस सेकेंड है आपके लिए। तो चलिए आप आंसर कीजिए इन दस सेकेंड में, देखते हैं कौन सबसे पहले आंसर करता है, किन के आंसर सही होते हैं, कमेंट करें। चलिए आपका टाइम अप हो गया, तो हम बता दें कि इसका जो आंसर होगा वो होगा third option, in prosperity and adversity. In weal and woe का जो करेक्ट मीनिंग है इडियम्स का वो है इन प्रॉस्पेरिटी एंड एडवर्सिटी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है Synonyms अनाउंस का। Synonyms बताना है, चार ऑप्शन है आपके पास, डेनाउंस, सेक्रेट, हाइड, एडवर्टाइज। चलिए आंसर करिए, देखते हैं कौन सबसे पहले कमेंट में आंसर करता है। चलिए आपका टाइम अप हो गया है, तो मैं बता दूं कि इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा एडवर्टाइज। अनाउंस करना मतलब कि घोषणा करना, अनाउंस का मतलब होता है घोषणा करना। हम लिख सकते हैं घोषणा करना, घोषणा करना। इसके Synonyms की बात करें तो Synonyms क्या-क्या हो सकते हैं। Synonyms हो सकता है डिक्लेयर, डिक्लेयर, डिक्लेयर इसके Synonyms हो सकते हैं, प्रोक्लेम हो सकते हैं, प्रोक्लेम, प्रोक्लेम भी इसके Synonyms हैं। और हम बात करें सीक्रेट का मतलब तो जो चीज़ सीक्रेट हो, हाइड मतलब छिपा हुआ हो, सीक्रेट हो, हाइड हो, ये इसके Synonyms हैं। तो चलिए अगर बात करें हम डेनाउंस की, डेनाउंस वर्ड है, इसकी भी बात कर लेते हैं कि डेनाउंस का मतलब क्या है। डेनाउंस का मतलब होता है आरोप लगाना, तो to to criticise someone strongly and publicly, आरोप लगाना, आरोप लगाना, किसी पे आरोप लगाना हो सकता है, इसका मतलब है डेनाउंस का मतलब। चलिए नेक्स्ट की बात करें।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है अ ग्रीन हॉर्न इडियम का मतलब बताना है। आपके पास है 10 सेकेंड। चलिए बताइए इसका क्या हो सकता है आंसर। ऑप्शन ए है अनएडुकेटेड पर्सन, बी है इनएक्सपीरियंस पर्सन, थर्ड है क्लेवर पर्सन, फोर्थ है स्किल्ड पर्सन। चलिए टाइम अप हो गया, तो मैं आपका, आपको इसका आंसर बता दूं तो इसका आंसर होगा inexperience person. Green horn, green मतलब जो नया नया हो, एकदम ग्रीन हो, जिसके सींग अभी अभी फूटे हो, तो क्या होगा, उसको कोई एक्सपीरियंस नहीं हो। कोई एनिमल है जैसा राइनोसेरस है, उसके नए नए हॉर्न हुए तो वो एक्सपीरियंस तो होगा ही नहीं, वो एकदम नया पर्सन है। तो इससे हम ले सकते हैं कि ग्रीन हॉर्न है, हरा है अभी, तो मतलब ही नया होगा, तो इनएक्सपीरियंस पर्सन। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। हमारा ये सीरीज आपको कैसा लगा आप कमेंट में बताएं, और वीडियो अच्छा लगा तो इसको जरूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और जुड़े रहें ऐसे क्लासेस के लिए। और आपको ये क्लासेस डेली बेसिस पे मिलेंगे, तो जुड़ना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।